Good morning friends, welcome back to our channel. कई प्लांट्स ऐसे होते हैं जिन्हें लगाने के बाद आपको फ्लावर की ज़रूरत नहीं रहेगी। अपने बेहतरीन कलर से आपके गार्डन में चार चाँद लगाते रहेंगे। उन्हीं में से एक है कोलियस का प्लांट। ये कई वैरायटी में आता है, डिफरेंट डिफरेंट कलर के भी होते हैं। चार पांच तरह के कोलियस अगर आप अपने गार्डन में लगा देंगे तो आपका गार्डन कलरफुल हो जाएगा। इसे मैं रिपोर्ट करने जा रही हूँ। ये पुराना पेंट का डिब्बा है, इसे मैंने कई सारे होल कर लिए हैं और इस होल को बंद करने के लिए सूखी हुई लीव्स को भर रही हूँ मैं। अच्छे से इनको डाल देंगे ताकि इसे डायरेक्ट मिट्टी ना निकले और पानी का स्टोरेज नहीं होगा। अभी फिर इसमें मिट्टी भर देंगे, इसे अच्छे से तरह फिल करके मिट्टी भर देंगे। मिट्टी वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए। इसमें वर्मी कंपोस्ट और कोकोपीट आदि सारा मिला हुआ है पहले से ही। बहुत अच्छी मिट्टी, एकदम भुरभुरी सी है। एक तो छोटी सी लेयर डाल के मिट्टी का इसे पोलोथीन से निकाल कर इसे रिपोर्ट कर देंगे। बस आपको ये ध्यान रखना है कि प्लांट हमेशा सीधा ही लगाएं। एक हाथ से तो ये सीधा हो नहीं पा रहा, मुझे दोनों हाथ से इसे सही करना पड़ेगा। ये अब ठीक हो गया है, सीधा हो गया है। अब बाकी चारों तरफ अच्छे से मिट्टी डाल देंगे। मिट्टी डालने के बाद इसमें पानी डाल देंगे धीरे धीरे और पानी डालकर इसे सेट होने के लिए छोड़ देंगे। दो चार दिन इसे ऐसे ही पड़ा रहने देंगे शेडेड एरिया में। वैसे भी ये इंडोर प्लांट है, इसे छाया में ही रखना है, डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है। इसे आप ब्राइट लाइट में रख सकते हो, लेकिन इस पर डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़नी चाहिए। पानी डाल के सेट होने के लिए छोड़ देंगे। जब इसे लाए थे इसमें बहुत सारी लीव्स थी। दो तीन दिन में ही पता नहीं क्या हुआ, एक एक करके बड़ी बड़ी जितनी भी लीव्स थी सारी गिर गई, पर छोटी वाली ही बची है। आधा अधूरा रह गया प्लांट। ये वीडियो लगाने के चार पाँच दिन बाद की वीडियो है। क्या हालत हो गई है कोलियस की, पता नहीं ये सरवाइव भी कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। धीरे धीरे सारी लीव्स ही इसकी निकल गई, बस एक बड़े लीव्स बाकी है, बाकी छोटी छोटी है। सूखा तो नहीं है, जड़ एकदम सही है, बट ये हाल हो गया है।